Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Gopal study point में। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं चक्रवृद्धि ब्याज के पार्ट नंबर टू का। और फ्रेंड्स, इससे पहले हमने पार्ट वन अपलोड किया है जिसमें हमने दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज short tricks के माध्यम से कैसे निकाला जाता है वो समझाया है। यदि आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन को जैसे टच करते हैं तो टॉप राइट कॉर्नर पर आपको एक आई का बटन दिखाई देगा। उस आई के बटन को आपको प्रेस करना है। वहां पर प्रेस करके आप इससे पहले वाले पार्ट को देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, वहां पर हमने बताया है कि बिना किसी फॉर्मूले का यूज़ किए हुए चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि Compound Interest को जल्दी से जल्दी यानी कि चंद सेकंडों में कैसे निकाला जा सकता है। और आज हम फ्रेंड्स डिस्कस करेंगे कि तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज किस तरह से short tricks के माध्यम से हम निकालेंगे बिना किसी फॉर्मूले के यूज़ करते हुए। फ्रेंड्स, क्योंकि यदि हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं तो एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा टाइम कंजप्शन होता है और जिससे कि हमारा एग्ज़ाम में सभी क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, टाइम मैनेजमेंट को ध्यान में रखते हुए हमने इस short tricks को दिया है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आपको शुरू से लास्ट तक देखना है, क्योंकि फ्रेंड्स जो short tricks का आपको प्रयोग करना है इसके लिए आपको एक से दो बार वीडियो देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये short tricks यदि आपने सीख लिया तो आप अपने एग्जाम में बहुत ही कम समय में चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चंस को नहीं छोड़ेंगे। तो जल्दी से जल्दी आप उसे हल करेंगे। और फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करना। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। तो इसमें फ्रेंड्स इस पार्ट में यानी कि पार्ट टू में तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज किस प्रकार से निकाला जाता है वो हमने समझाया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखेंगे हम एक क्वेश्चन के माध्यम से वन थाउजेंड रुपये पर टेन परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करो। ये क्वेश्चन, इस टाइप का क्वेश्चन हमें पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, तो हम इसे किस प्रकार से करेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम जैसा कि फॉर्मूले का यूज़ करते हैं, फॉर्मूले का यूज़ हम इस वीडियो में नहीं करने वाले हैं, लेकिन जस्ट आपको एक बेसिक कंसेप्ट बताना चाहूँगा कि यदि हम फॉर्मूले का यूज़ कर रहे हैं तब हम देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर P की वैल्यू वन थाउजेंड, अगेन R और T की वैल्यू हमने पुटअप कर लिया, तो ये हमारी कैलकुलेशन बन जाती है। ये कैलकुलेशन करने के लिए आपको करीब और करीब एक से दो मिनट का टाइम लग जाएगा। और फ्रेंड्स इस कैलकुलेशन करने के लिए यदि आप एक से दो मिनट खर्च कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काफ़ी टाइम होगा। तो इस कैलकुलेशन को कम करने के लिए हमने शॉर्ट ट्रिक्स लाए हैं फ्रेंड्स। तो चलिए दोस्तों इस शॉर्ट ट्रिक्स को देख लेते हैं। तो हमारी शॉर्ट ट्रिक क्या है? हमारी शॉर्ट ट्रिक है कि सबसे पहले, जैसा कि हमने इससे पहले वाले वीडियो में बताया था, वहाँ पर टू वर्ष के लिए जो हम रेशियो लेते थे, यहाँ पर थ्री वर्ष के लिए डिफरेंट रेशियो लेंगे। तो हमें हर एक वीडियो में यदि थ्री वर्ष का हमें सी आई निकालना है, Compound Interest निकालना है, तो उसके लिए हमें रेशियो लेना पड़ेगा three is to three is to one. तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें ये रेशियो लेना है। तो चलिए दोस्तों इसको देख लेते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन, अ, इसके द्वारा हल करते हैं। तो सबसे पहले हमने three is to three is to one ratio को इस तरह से लिख लिया, थ्री थ्री और थ्री। उसके बाद हमारा दिया है फ्रेंड्स जो P यानी कि मूलधन जो दिया है वो वन थाउजेंड दिया है और जो दर हमारी दी है वो टेन परसेंट दी है क्वेश्चन में, जैसा कि इसमें दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो नंबर का जो थ्री है इसके नीचे रखेंगे वन थाउजेंड का टेन परसेंट निकाल के। तो वन थाउजेंड का टेन परसेंट कैसे निकालते हैं फ्रेंड्स? तो ten one thousand into ten upon hundred करते हैं, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाती है, तो टेन इंटू टेन क्या हुआ हंड्रेड। तो टेन थाउजेंड, वन थाउजेंड का टेन परसेंट आया हमारा वन हंड्रेड। तो दूसरे जो थ्री है उस थ्री के नीचे क्या रखेंगे, इस पहले वाले जो हंड्रेड है इसका अगेन हम टेन परसेंट निकालेंगे। तो जैसे किसी भी हंड्रेड चीज़ का कितना भी परसेंटेज निकालते हैं तो वही आता है, आप सभी को पता है। और क्यों आता है? क्योंकि वन हंड्रेड का यदि हम टेन परसेंट निकालेंगे फ्रेंड्स तो टेन ही आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि इसके नीचे जो हंड्रेड है उससे हंड्रेड कट जाएगा तो हमारा आएगा टेन। तो यहाँ पर हम टेन लिखेंगे। अगेन जो हमारा वन बचता है रेशो में, उस वन के नीचे क्या आएगा? अगेन इससे पहला यानी कि जो टेन है इसका अगेन हम टेन परसेंट निकालेंगे तो हमारा आएगा वन। और सिंपली हमें कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, इसमें इनकी आपस में करनी है मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई करके हमने लिख दिया नीचे यहाँ पर। अभी तीनों को कर दीजिए ऐड, यानी कि जो हमारा मल्टीप्लिकेशन के बाद आया इन तीनों को कर दीजिए ऐड, यही हो गया इसका आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको समझाने के लिए थोड़ा सा समय लिया है, लेकिन यदि आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो फ्रेंड्स मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ आपका चंद सेकंडों में ही क्वेश्चन का हल निकल आए, निकल के आएगा। फ्रेंड्स इस ट्रिक को आप अदर क्वेश्चंस पे भी अप्लाई कीजिए, आप जल्दी से जल्दी क्वेश्चंस को हल कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टू थाउजेंड रुपीज़ का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करो। फ्रेंड्स आप वीडियो को पॉज करके सबसे पहले पाँच प्रतिशत ब्याज की दर से ज्ञात करने से पहले इसी क्वेश्चन में आप दस परसेंट का ज्ञात कीजिए और फ्रेंड्स तब आप अपने समय को कैलकुलेशन कीजिए कि आप जल्दी से जल्दी कितना जल्दी इस क्वेश्चन को कर पा रहे हैं। उसके बाद आप पाँच परसेंट का ट्राई कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स पाँच परसेंट का ट्राई करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यदि हम टेन परसेंट का पहले कैलकुलेट कर देते हैं तो पाँच परसेंट का कैलकुलेट करने के लिए आपको जस्ट उसका आधा करना पड़ेगा। किस प्रकार से फ्रेंड्स, जैसे कि टू थाउजेंड रुपीज़ का पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है तो हमारी शॉर्ट ट्रिक है friend three is to three is to three is to one का रेशो में हमें हमें कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हमें इस थ्री के नीचे करना है टू थाउजेंड का पाँच परसेंट लिखना है। तो लेकिन इससे पहले हम टू थाउजेंड का टेन परसेंट निकाल लेते हैं, फिर उसका आधा कर देंगे सो that हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो फ्रेंड्स टू थाउजेंड का टेन परसेंट निकालते हैं तो हमारा आता है टू हंड्रेड और टू हंड्रेड का आधा क्या होता है हंड्रेड। तो यानी कि टू थाउजेंड का फाइव परसेंट कितना आया फ्रेंड्स हमारा हंड्रेड आया। अगेन फ्रेंड्स हम इस वन हंड्रेड का अगेन हम फाइव परसेंट निकालेंगे और फाइव परसेंट निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, फाइव परसेंट निकालने के लिए इसका निकाल लेते हैं हम टेन परसेंट। तो टेन परसेंट हंड्रेड का टेन परसेंट टेन ही होता है, हमने अभी बताया है। तो टेन का आधा करेंगे तो कितना आएगा फाइव। अभी हमें फाइव का अगेन फाइव परसेंट निकालना है तो फाइव का अगेन फाइव परसेंट निकालने के लिए इससे पहले हम टेन परसेंट निकाल लेते हैं। तो फाइव का जो टेन परसेंट आएगा वो आएगा फ्रेंड्स हमारा जो आता है फाइव का टेन परसेंट आप कैलकुलेट कर। तो यहाँ पर हम देखेंगे फ्रेंड्स जैसा कि हमने आपको बताया है कि हमारा सबसे पहले हंड्रेड आया, फिर हमारा आया फाइव टेन परसेंट, इसका फाइव परसेंट और फिर आएगा पॉइंट टू फाइव जैसे हम इसका टेन परसेंट फाइव परसेंट निकालेंगे। तो इनको सिंपली क्या करना है, आपको मल्टीप्लाई करना है और मल्टीप्लाई करके हमारा आ गया इधर थ्री हंड्रेड, इधर फिफ्टीन, इधर आया पॉइंट टू फाइव। तो फ्रेंड्स इन तीनों को क्या करना है हमें ऐड, इन तीनों को क्या कर देना है ऐड, और वही हो जाएगा हमारा आंसर। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन को मैंने हल किया है, आप समझ सकते हैं, वीडियो को पॉज करके एक एक स्टेप को आप देख सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर P की वैल्यू हमारी दी है 2000, R की वैल्यू 5%। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, 2000 का 10% निकाला और 10% आया 200, 200 को कर दिया मैंने आधा, क्योंकि हमें निकालना है फ्रेंड्स 5%। तो यदि हम 10% निकाल रहे हैं तो उसका आधा यदि कर देंगे तो हमारा आ जाएगा 5%। तो ये जो हमारा 5% आया इसको मैंने 3 के नीचे लिख लिया। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा, अगेन जो 3 है उसके नीचे हमें लिखना है इस 100 का 5%। तो इस 100 का 5% निकालने के लिए इसका 10% निकालना आसान है, क्योंकि 10% होता है 10 और 10 का कर दीजिए आधा, तो हमारा आ जाएगा 5। इसी प्रकार से हम 5 का अगेन 5% निकालेंगे तो हमारा आ जाएगा 0.25। अब सिंपल इनकी आपस में करनी है मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई करने के बाद में सीधा जो आता है उनको कर देना है आपस में ऐड, वही हो जाएगा इसका आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कोई भी यानी कि जो पावर्स की जो कैलकुलेशन होती है वो यहाँ पर नहीं आती है और पावर की कैलकुलेशन करना काफ़ी लेंदी होता है। यहाँ पर इजी वे में आप कैलकुलेशन कर पा रहे हैं और क्वेश्चन का आंसर जल्दी से जल्दी आप निकाल रहे हो। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को करना है लाइक और इस वीडियो को करना है अपने फ्रेंड्स में शेयर व्हाट्सअप और फेसबुक ग्रुप पर। जो भी फ्रेंड्स UP TET की तैयारी या CTET की तैयारी या किसी भी राज्य के टेट की तैयारी या टीचर भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो उन सभी के लिए और कोई अदर फ्रेंड्स जो बैंकिंग से रिलेटेड या एसएससी से रिलेटेड भी प्रिपरेशन कर रहा है उनके लिए भी ये लाभदायक है। तो फ्रेंड्स, मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी वीडियो को देखना है और सभी वीडियो को देखने के लिए और जल्दी से जल्दी आप चैनल से जुड़ना है, जिससे कि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो, क्योंकि हम स्टेप वाइज स्टेप वीडियो को अपलोड कर रहे हैं और फ्रेंड्स टॉपिक वाइज वीडियो को अपलोड कर रहे हैं, जिससे कि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपको बहुत ही आइडिया मिल जाएगा, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्फिडेंस लेवल आपका बढ़ेगा यदि आप क्वेश्चन को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, फाइव थाउजेंड रुपीज़ का टेन परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है, यानी कि फाइव थाउजेंड हमारा प्रिंसिपल दिया गया है, रेट की वैल्यू टेन परसेंट है और चक्रवृद्धि ब्याज की दर से यानी कि सी आई की दर से बताना है तीन वर्ष का सी आई यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सिंपली हमें जो स्टेप करना है वो मैंने बताया था, इसलिए इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी फटाफट करते हैं। तो सबसे पहले हमें लिखना है थ्री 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 वन, यानी कि थ्री थ्री वन, ये हमारा क्या है ना रेशो के रूप में हमें लिखना है। तो इस थ्री के नीचे क्या लिखना है फ्रेंड्स, फाइव थाउजेंड का टेन परसेंट लिखना है। तो फाइव थाउजेंड का टेन परसेंट कितना हुआ, एक जीरो कम हो जाएगा, यानी कि फाइव हंड्रेड। अभी फाइव हंड्रेड का हमें क्या निकालना है, अगेन फ्रेंड्स हमें टेन परसेंट निकालना है, तो इसका क्या आएगा फिफ्टी। तो अगेन फिर फिफ्टी का वन के नीचे लिखने के लिए टेन परसेंट निकालना है, तो यहाँ पर आ जाएगा कितना फ्रेंड फाइव। तो बहुत ही सिंपल है, अभी इसकी आपस में कर दीजिए मल्टीप्लाई तीनों की। तो यहाँ पर तीन की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा क्या आएगा, यहाँ पर आएगा पंद्रह सौ, यहाँ पर आएगा कितना वन फिफ्टी और यहाँ पर कितना आएगा फाइव। तो अब फ्रेंड तीनों को आपस में कर दीजिए ऐड। तो जब हम तीनों को ऐड करते हैं तो हमारा कितना आता है one six five five, one six five five उसका क्या होगा आंसर। यही हमारा क्या हो गया सी आई हो गया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितना जल्दी से जल्दी हमने क्वेश्चन को कर लिया है। और यदि आपको नहीं समझ आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को पॉज करके यहाँ पर मैंने सॉल्यूशन दिया है, आप वीडियो का सॉल्यूशन देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ट्रिक के साथ में, नेक्स्ट न्यू ट्रिक के साथ में, नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए आप वीडियो यानी कि चैनल पर जो हमने प्लेलिस्ट तैयार की गई है उस चैनल की प्लेलिस्ट को आप विजिट कर सकते हैं। चैनल की प्लेलिस्ट का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। और फ्रेंड्स आप चैनल के आइकॉन को प्रेस करके भी आप चैनल की प्लेलिस्ट तक पहुंच सकते हैं। वहां पर हमने सब्जेक्ट वाइज वीडियो को अपलोड किया है और वहां पर यदि आप टेट की तैयारी या UP TET की तैयारी या CTET की तैयारी कर रहे हैं, वहां पर हमने अलग-अलग कोर्सेज़ के लिए अलग-अलग, अ, जो टॉपिक वाइज वीडियो अपलोड किया है, आप उन सभी वीडियो को देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching this video.